बलिदान दिवस रानी दुर्गावती का पराकरम कल आच और कल राष्ट के लिए अपना सबकुछ नरुशावर करने के लिए प्रतिपल सैयार स्रद्धियर दिपगोण जी से हम बात कर रहे हैं आउसर है रानी दुर्गावती का बल्दान दुर्ट जिनका मज नाम लेने से रग्वों में राष्टवात फड़कुता है। सरद्धिय दिपक गोण जी रानी दुर्गावती का पराकरम और महत्तावी से पर प्रकास जालें। पूरे राष्ट को रानी दुर्गावती के संदर में कुष्टार से बताएं। पंद्रवी सताब्दी में संका अध्बर के ख़स्तले मुगल समराज अपनी जड़े पूरे भारत में ब्यापक दौर पे खैला रहा था। बहुत से हिंदू राज्यों को बचाने के लिए ड़टकर मुकाब्ला स्यारा राज्टाना से होते हुए अध्बर की नजरमद्ध भारत तक भी जड़ा पोची थी लेकिन भमद्ध भारत को इतना मुगलों के लिए बिल्कुल भी आसान नहीं जहा और खासकर के गुणवा इसलिए नहीं कि कोई बहुत बड़ा राजी आठाजया मुगल संतनत का सामना कर रहा था बलकि इसलिए क्योंकि एक हिंदू राणी अपने पूरे स्वाधुमान के साथ अपने राजी को बचाने के लिए अडिक जिए दीपक जी उनके नाम पर किसी प्रदेश में इस जिए दीपक जी रानी दुर्गावती के जन के संदर में बढ़ा हैं यह रानी दुर्गावती जी का जन पांच अक्रुबर 1524 को उस्तर प्रदेश के बांदा जिले में एक अस्थान है कालिंजर के में हुआ था उनके पिता राजा किसी चंदेल के यहां हुआ था वे अप नाम के अनुरूफी पियेज साहा साहरे तुर्गावती सब और खैल गई दुर्गावती जी बजपन से ही अस्थास में दुजिया में रूची रखती थी उन्होंने अपने पिता के यहां खुर्षवारी ती रंडाजी सालवारवादी जैसे हुआ के खलायों में महारत खा बारे में लिखा भी है वह पंदू को उर्थियों से निचाना लगाने में बहुत उंदात्ति और लगातार सिकार पर जाये करते जी दिपक ये राने शुर्गावती के भी बात के बारे में बताएं जी, महाराहिम दुर्गावती जी, 15-42 में, 18 साल के उर्थ में दुर्गावती जी के साधी गोर राजवान्स के राजा संगराम साथे सक्चे बड़े बेटे दलपस्था के साथी, मध्द प्रदेश के महनवानात शेतर में रहने वाले वंसा चार राजीव कर राज करते ते गडर मंदला, देवोगर, संगरा और सेला, जुर्गावती के पसी दलपस्था का अधिकार गडर मंदला के साथ, दिवार दिशे बेशा के राजनेटिक विचल्था के सायस पहली बार था, जब एक राजपूर के राजकुमारी के साधी गोन लोगों के मदब से चनले कुझ जानकारी दें। दिपक जी उनके साथ जो लोग समर्सित भाव से थे उनको उन्होंने किस तरह से सम्भान दिया और एक योधा के रूप में राणी दुर्गावती के बारे में हमें बताएं योधा जो 15-56 में मालवा के सुल्दान राज बाहदूर ने गुगलवाना पर हमला बन दिया लेकिन राणी दुर्गावती के साहाथ के सामने भूरी तरह से पराजित हुए यह सांती कोची समय के थी 1562 में अकपर ने मालवा को मुगल समराज में मिला लिया था इसके अलावा रेमा पर असरफ खान राज का हो गया था अब मालवा और रेमा दोनों ही सिम्खें गुंडवाना को छोती थी लेकिन जुर्गावती जी की युद्ट सहले ने मुगलों को ऐसा चौका दिया उन्हों ने अपनी सेना के कुछ सुकड़ियों को जंगलों में शिपा दिया और बाकी को लेकर अपने साथ जंग चल पड़ जब असब हामने हमला किया और उसे लगा कि रानी के सेना हार गई सि इडिर बर्ताना कि canra कर दिया और उसे पीछे अदना पड़ाई सिर्णाब्स ने मुगलों का कामना किया उन्हें हराया लेकिन जीद अब हम बुरी तरह से गायल जाने के लिए कहा लेकिन इस ही उद्धा राणी ने एसा करने से मना कर दिया वह अपनी आकरी साथ सक मुगलों से लगती रही जब राणी दुरगाती को आफास हुआ कि उनका जीज जी तरह असंभव है तो उन्होंने अपने विश्वास पाफ्र मंत्री आदाती से अधरे कि जी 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 अभी जो आपने पंद्रोश चपन में मालवा की सुल्टान बाज पहादू ने गोडवाना पर हमला कर दिया था उसके संदर में आपनी बताया और इसी खाथ हम आप से राणी दुरगावती की समाच के संदर में जानना चाहते हैं जी जी रानी दुरगावती के समाथ ही हम लोग के लिए और आजिवासी समाथ के लिए गूरों के लिए यए ऐसे जन्नत के तोर पे है जहां के हम लोग जाकर अपनी अंत्री यातरा समस्य है के नहीं अपर ही वो है उस वीशा में मैं आपको प्रकाछाल देता हूँ सब्सक्राइब करते हैं जबलपूर में इसी थे रानी दुर्गावती पिश्विडालर भी इनी रानी के नाम पर है भारा सरकार ने साल 1988 ने रानी दुर्गावती के समान में एक पोस्टल इस्ट्यान भी जारी किया था राज्ट के लिए रानी दुर्गावती ने बलडान दिया सूरच चांथ के साथ रानी दुर्गावती का नाम भी संसार में बना रहेगा जी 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 जारी दुर्गावत्वी को मनमन करते हैं और आदरी दीपक जी आपको बहुत बहुत धन्य बाद देते हैं जी जी पड़ाम